हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Judicial exam watcher channel से मैं राजेश कुमार सोनी। हम लोग प्रॉब्लम्स देख रहे हैं। हमारे पास ipc से ये प्रॉब्लम है, देखते हैं प्रॉब्लम क्या है और प्रॉब्लम हल करने का एक जुडिशियस तरीका कोशिश करता हूं कि आपको मिले और आप लोग भी इसी तरह से प्रॉब्लम्स को जब कभी आपके एग्जाम वगैरह में आते हैं तो हल करें। देखिए प्रॉब्लम हमारे पास है, एक विशिष्ट स्थान पर आग लग गई है। शब्दों पर गौर करना है, गौर फरमाना है आपको और विशेष गौर करना है। ए ने इस आग को देखा, ए ने इस आग को देखा, इस व्यक्ति ने इस आग को देखा जो एक स्थान पर लग गई है, और आग फैलने से रोकने के लिए दो काम, आग फैलने से रोकने के लिए और मानव जीवन तथा संपत्ति की रक्षा के लिए, ये दो बातें हैं जो आपको ध्यान रखना है। मानव जीवन तथा संपत्ति की रक्षा के लिए दूसरों के घर गिरा दिए। तो दूसरों के घर उसने क्यों गिरा दिए? मानव जीवन और संपत्ति की रक्षा के लिए। दो उद्देश्य क्या था उसका? आग को फैलने से रोकने के लिए उसका उद्देश्य क्या था? क्यों उसने आग को रोका फैलने से? क्योंकि मानव जीवन को बचाया जा सके और संपत्ति की रक्षा की जा सके उस स्थान में जो है, तो इसलिए उसने दूसरों का घर गिरा दिया। ठीक है, अब आपको बताना है इन चार में से एक ही लायबिलिटी क्या होगी इस मामले में। ए दोषी होगा या दोषी नहीं होगा? तो देखते हैं। पहला, ए दृष्टि के अपराध का दोषी है क्योंकि उसने दूसरों के घर गिरा दिए, दूसरों के घर गिरा दिए। दूसरा है ए आपराधिक रूप से दायी है, ए आपराधिक रूप से दायी होगा किंतु उसे क्षमा कर दिया जाना चाहिए। वाह, ऑप्शन देखिए कितना सही लिखा हुआ है। आपराधिक रूप से दायी है किंतु उसे क्षमा कर दिया ना, कर दिया जाना चाहिए क्योंकि उसने अच्छा काम कर रखा है। या फिर सी, ए किसी अपराध के लिए दायी नहीं है क्योंकि उसने यह कार्य, सी ए किसी अपराध के लिए दायी नहीं है क्योंकि उसने यह कार्य अन्य व्यक्तियों और उनकी संपत्तियों को खतरनाक अपहानि से बचाने के लिए किया है। या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि ये ipc का सेक्शन 81 लिखा हुआ है। ये पूरी जो प्रॉब्लम है वो ipc के सेक्शन 81 का जो इलिस्ट्रेशन है बी, वो बी इलिस्ट्रेशन लिखा हुआ है, लगभग लगभग सेम इलिस्ट्रेशन बी दिया गया है और उसी इलिस्ट्रेशंस को यहाँ पर प्रॉब्लम बना करके आपके सामने दिया गया है। तो उस प्रॉब्लम को अगर देखते हैं, उस दृष्टांत को देखते हैं तो उस हिसाब से हम कैसे हैं, क्योंकि सेक्शन 81 कहती है नथिंग is an offence, कोई बात अपराध नहीं है अगर वो की गई है। Act likely to cause harm, ऐसे वो कार्य अपराध नहीं है जिस कार्य से हानि होने की संभावना हो, वो कार्य भी अपराध नहीं है। बट लेकिन वो कार्य अपराध कब नहीं होगा? जब डन विदाउट क्रिमिनल इंटेंशन, एक तो आपराधिक आशय के बिना किया गया हो, दूसरा टू प्रिवेंट अदर हार्म, और अन्य अपहानि बचाने के लिए, अन्य अपहानि को प्रिवेंट करने के लिए किया गया हो। तो ऐसा कार्य जिससे भले ही हानि हो रही है, क्षति हो रही है, लेकिन अगर वह कार्य बिना आपराधिक आशय के और अन्य अपहानि को बचाने के लिए किया गया है तो फिर वो अपराध नहीं है। यानी कि भारतीय दंड संहिता की धारा 81 ऐसे कार्य को अपराध नहीं मानती है जिससे भले अपहानि हुई है, क्षति हुई है, लेकिन उसका उद्देश्य टू प्रिवेंट अदर हार्म्स का है और वो उस कार्य के पीछे कोई भी क्रिमिनल इंटेंशन नहीं है। तो दृष्टांत बी भी यही बात करता है, तो आप उसको देख सकते हैं। और यहां पर देखिए तो ए का कोई क्रिमिनल इंटेंशन है क्या? बिल्कुल नहीं है। और ए ने, ए का जो, ए ने जो आग फैलने से रोकने के लिए दूसरों के घर गिरा दिए, तो क्या किया उसने? अन्न अप, अन्न अपहानि के निवारण के लिए ही तो कार्य किया, अन्न अपहानि के निवारणार्थ ही तो उसने कार्य किया, जिससे कि अगर वो दो चार घर गिरा दिए जाते हैं तो कम से कम, अ, मानव जीवन तथा संपत्ति की रक्षा हो सकती है। ये उद्देश्य था उसका। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि इसमें उपरोक्त में से कोई नहीं, ये तो होगा नहीं, हमको मिल ही गया, रिश्त यहां पर है ही नहीं और आपराधिक रूप से दायी होगा नहीं, तो बचा हमारे पास सी। वो ए जो है किसी अपराध का दायी नहीं है, क्योंकि उसने यह कार्य अन्य व्यक्तियों और उनकी संपत्तियों को खतरनाक अपहानि से बचाने के लिए किया है। तो इस तरह से हम, अ, ऑप्शन अगर हमारे सामने हैं तो उनको या तो एक्सक्लूड करके आप आंसर तक पहुंच जाइए, या फिर आप को एसेंशियल्स मालूम है तो एसेंशियल्स आप यहां पर देख लीजिए, और अगर एसेंशियल्स अप्लाई होते हैं तो भी आप आंसर को यहां पर फाइंड कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो? इस तरह के मैं प्रॉब्लम्स बराबर दे रहा हूं, और अगर आपको अच्छा लगता है ये मेरा वीडियो और मेरा अपना तरीका, तो आप मेरे चैनल judicial exam watcher को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और कमेंट करते रहा करिए, और अगर आपका स्वभाव भला करने का है तो आप इसे शेयर भी कर दीजिए, किसी और का भी भला हो सकता है। अगर आपको किसी विशेष टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा, पूरा प्रयास करूंगा कि आपको उस टॉपिक पर वीडियो उपलब्ध करवाऊं। Thank you for watching.